हेलो एवरीवन, मेरा नाम है तरुण, आप देख रहे हैं Pathshala Rishikesh और आज हम बात करने जा रहे हैं उत्तराखंड के मेलों के बारे में। इस वीडियो को हम दो पार्ट में लाएंगे, पहले गढ़वाल के सभी मेले, फिर कुमाऊं के सभी मेलों के बारे में। और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे गढ़वाल के सभी मेलों के बारे में। निन्यानवे प्रतिशत लगभग सभी मेलों को कवर किया गया है इस वीडियो में, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए देखते हैं गढ़वाल के प्रमुख मेले। उससे पहले गढ़वाल या उत्तराखंड में मेलों के बारे में क्या कहा जाता है, क्या राय है, ये देखते हैं। पर्वतीय अंचलों में मेले को प्रायः कौथिक या कौथिग का और ग का फर्क आ जाता है, कहा जाता है, जो संभवतः कौतुक यानी जिसे खेल तमाशा कहा जाता है का अपभ्रंश है, मतलब खेल तमाशा को कौतुक कहा जाता था और वही धीरे धीरे बिगड़ के कौतुक का कौथिक हो गया। लोक संस्कृति की इन विधाओं की पृष्ठभूमि में कोई ना कोई कथा, गाथा या नृत्य और संगीत समावेश पाया जाता है। मतलब जितने भी मेले या उत्सव होते हैं उनमें कोई ना कोई कथा होगी, कोई पौराणिक कथा, कोई पौराणिक गाथा, किसी तरह का नृत्य और संगीत जरूर पाया जाता है। विशेष पर्वों या तिथियों को विभिन्न पौराणिक, धार्मिक तथा सामाजिक पृष्ठभूमि, ठीक है ना, मतलब हर तरह के पौराणिक भी होता है, धार्मिक भी होता है तथा सामाजिक पृष्ठभूमि से मिले होते हैं ये मेले। तथा इन मेलों का जो इंतजार होता है वो युवा, बुजुर्ग, वृद्ध या फिर जो बच्चे होते हैं वो बड़ी बेसब्री से करते हैं। देखिए बच्चे तो खुश होते ही हैं मेलों के आने से, लेकिन जो वृद्ध होते हैं वो भी बड़ा इंतजार करते हैं इन मेलों का, क्योंकि उन मेलों में उन्हें अपनी संस्कृति देखने को मिलती है, पुरानी यादें उनकी उजागर होती है। इसी वजह से मेलों की जो मतलब परंपरा कहेंगे, मेले जो काम करते हैं वो ये है कि आपके दूसरे गांव में कोई आपका सगा संबंधी रहता है उसको मिलाने का, बेटी जो दूसरे घर ब्याह के चली जाती है उसको अपने पिता से मिलाने का, और एक दूसरे से मिलकर और खुशियां बांटने का मौका देती है कौन, मेले या महोत्सव। ठीक है, देखिए अब उत्तराखंड में बहुत से मेले विकास मेलों के नाम से जानते हैं, अलग अलग मेले हैं। तो सबसे पहले हम विकास मेलों के बारे में चर्चा करेंगे, फिर बाकी सामान्य मेलों के बारे में। तो सबसे पहले आता है रवाई किसान विकास एवं सांस्कृतिक मेला। ऐतिहासिक वीर शिरोमणि माधो सिंह भंडारी, माधो सिंह भंडारी के बारे में हर कोई जानता है, गरभंजक कहा जाता है इन्हें। महिपति शाह के सेनापति थे माधो सिंह भंडारी। और कहा जाता है कि जब देवप्रयाग में एक गूल बनाई गई जो पानी के लिए बनाई गई थी, पर उस गूल में क्या हुआ, पानी नहीं आया। तो रात को माधो सिंह भंडारी को सपना आता है कि अगर तुम अपने बेटे की बलि दोगे तो पानी आ जाएगा। तो अगले ही दिन माधो सिंह भंडारी अपना दिल मजबूत कर कर और अपने बेटे की बलि दे देते हैं और गूल में पानी आ जाता है। उस उनकी जो ये जो कार्य था इसकी सराहना के लिए, इसको याद करने के लिए ही आज भी वहां पर चार और आठ से मतलब चार से आठ जनवरी तक मेला लगता है। कहाँ पर?
उनके जन्मस्थल मलेथा टिहरी गढ़वाल में, ठीक है। अगला देखते हैं, कुंजापुरी पर्यटन विकास मेला टिहरी गढ़वाल, ठीक है ना, पर्यटन विकास मेला टिहरी गढ़वाल। दैवीय तथा अनुपम शक्ति से परिपूर्ण मां कुंजापुरी संबंधित पर्यटन विकास मेले का उत्तराखंड में विशेष महत्व है। क्यों है? क्योंकि कुंजापुरी जो माता है उनका बहुत ही महत्व है, तो वहां पर लगने वाले मेले का भी बहुत ही ज्यादा महत्व है। 12-13 अप्रैल को यह मेला लगता है, जिस समय बैसाखी का पर्व मनाया जाता है और कुंजापुरी जो मंदिर है उसी के आसपास या उसी के प्रांगण में यह मेला लगता है, ठीक है ना। अगला देखिए, पंटागनिया पर्यटन विकास मेला, ये क्या लगता है? तो ये लगता है रुद्रप्रयाग। अगर एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, एग्जाम की नज़र से हम देखें तो दो ही क्वेश्चन बनते हैं कि यह मेला कहाँ लगता है, यह मेला कब लगता है। उसके बाद कहानियां बनती हैं कि क्यों लगता है, किसकी याद में लगता है, क्या होता है इस मेले में। तो सबसे पहले आपको स्थान और उसकी डेट याद रखनी है, ठीक है। तो पंटागनिया वार्षिक मेले में देवी देवताओं की डोलियों का मनोहरी नृत्य एवं सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रतिवर्ष 18, 19 तथा 20 अप्रैल को आयोजित होता है। तो मतलब मान सकते हैं कि कुंजापुरी पर्यटन विकास मेला हुआ टिहरी में 12-13 अप्रैल को, और फिर आप चले गए कहाँ, रुद्रप्रयाग पंटागनिया पर्यटन विकास मेले के लिए। मतलब एक कुंजापुरी में पर्यटन विकास मेला हुआ, एक हुआ पंटागनिया में, एक हुआ 12-13 अप्रैल को और एक हुआ 18, 19 और 20 अप्रैल को। और जहां पर आपने क्या देखी, जो पंटागनिया में कि देवी देवताओं की जो डोली है उनका एक बहुत ही सुंदर नृत्य है। तो अगला देखते चलिए, किसान औद्योगिक पर्यटन विकास मेला, और ये लगता है कहाँ, चमोली में। और व्यापार की दृष्टि से ये मेला बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यहाँ पर जो खादी ग्राम उद्योग का आपने नाम सुना होगा, उसके द्वारा बनाए गए जो भी उत्पाद होते हैं वो उनकी बिक्री की जाती है और भारी मात्रा में यहाँ पर लोग आते हैं खरीदारी करने। हर वर्ष 15 से 25 मई को यह मेला लगता है चमोली में और तरह-तरह के सांस्कृतिक कार्यक्रम इस मेले में आयोजित किए जाते हैं। इसी मेले में 25 दिसंबर को 2019 को यह घोषणा हुई थी कि मतलब 25 दिसंबर से लागू होगा और मेले में घोषणा हुई थी क्या कि पूरे राज्य में अटल आयुष्मान योजना लागू की जाएगी, ठीक है। त्रिवेंद्र सिंह रावत जी ने घोषणा करी थी। अब आता है श्री लक्ष्मी नारायण पर्यटन सांस्कृतिक विकास मेला। पर्यटन एवं सांस्कृतिक धरोहर की दृष्टि से इस मेले का आयोजन प्रतिवर्ष 2 से 4 सितंबर को किया जाता है। मतलब देख सकते हैं आपकी अभी तक हम क्या था पर्यटन विकास मेला, अब पर्यटन सांस्कृतिक विकास मेला ये कहाँ हुआ, चमोली में, और 2 से 4 सितंबर को लगता है ये मेला। फिर आता है यमुना घाटी क्रीड़ा एवं सांस्कृतिक विकास मेला, 17 से 20 नवंबर के आसपास यानी दिवाली के कुछ समय बाद यह मेला लगता है। और प्रतिवर्ष जो पिछड़ी अनुसूचित जाति एवं जनजाति विकास समिति है, तो इसको मेले को आप ऐसे याद रख सकते कि अनुसूचित जाति और जनजाति की जो समिति है उसके द्वारा यह मेला लगता है। और कहाँ लगता है, टिहरी गढ़वाल में 17 से 20 नवंबर के बीच। फिर आता है वर्ण विकास मेला।
बंड विकास मेला कहाँ लगता है? चमोली में। उत्तराखंड के लोकगीत, लोक नृत्य आदि को संरक्षित तथा विभिन्न क्षेत्रों की सांस्कृतिक का आदान प्रदान करने के हेतु, मतलब विकास मेले सबसे ज्यादा आपको कहाँ मिलेंगे? तो वो मिलेंगे आपको चमोली में। तीन से चार विकास मेले चमोली में लगते हैं और सबका महत्व यानी सबका जो कह सकते हैं आप उद्देश्य एक ही होता है, क्या कि जो संस्कृति है उसे बढ़ावा दिया जाए। इस वजह से बहुत सारी अलग-अलग तरीके की संस्कृतियों का वहाँ पे प्रस्तुत किया जाता है। हर वर्ष पंद्रह से पच्चीस दिसंबर के आसपास इस मेले का आयोजन होता है। अगला आता है सिद्धबली जयंती मेला। सिद्धबली मंदिर के बारे में लगभग आप सभी ने सुना होगा। सिद्धबली कोटद्वार में स्थित मंदिर है और वहां पर हमेशा एक से सात जनवरी के बीच, मतलब आप मान सकते हैं कि चमोली में मेला खत्म हुआ और सिद्धबली में मेला शुरू हो गया। एक से सात जनवरी के बीच मेला लगता है और बहुत ही ज्यादा भीड़, बहुत ही ज्यादा सैलाब होता है यहाँ पर मेले में, ठीक है ना। अगला देखिए, शहीद नागेंद्र संकलानी भोलू भरदारी विकास मेला कीर्तिनगर, ठीक है ना, सॉरी। अगला देखिए, शहीद नागेंद्र सकलानी भोलू बरदारी विकास मेला कीर्तिनगर टिहरी गढ़वाल। शहीद नागेंद्र सकलानी का नाम आपने सबने सुना होगा। उनके मतलब कह सकते हैं उनकी स्मृति में प्रतिवर्ष ग्यारह से चौदह जनवरी के बीच ये मेला लगता है। आपको इस मेले के बारे में सिर्फ दो चीजें याद रखनी कि नागेंद्र सकलानी मेला कहाँ लगता है, टिहरी गढ़वाल में, और कब लगता है, ग्यारह से चौदह जनवरी यानी मकर संक्रांति के पास, ठीक है ना। तो आप मकर संक्रांति से रिलेट करके इस मेले को याद कर सकते हैं। अगला आता है गेंदा कौथिक, बहुत ही प्रसिद्ध मेला पौड़ी गढ़वाल का, मतलब कह सकते हैं आप वर्ल्ड फेमस मेला होता है गेंदा कौथिक। और दो इस मेले में क्या होता है कि दो समूह होते हैं, दो ब्लॉक कह सकते हैं आपकी, यमकेश्वर और डांडा मंडी दो ब्लॉक होते हैं। उनके बीच में गेंद की लड़ाई होती है, गेंद का युद्ध होता है। और चौदह से सोलह जनवरी, मतलब जो अभी हमने कौन सा करा नागेंद्र सकलानी मेला, उसके कुछ समय बाद ही चौदह से सोलह जनवरी के बीच गेंदा कौथिक हर बार होता है। इस मेले को सात खून माफ मेला भी कहा जाता है। इसमें अगर किसी की मतलब कहते हैं किसी को चोट लग जाती है तो कोई मतलब कुछ को बोल नहीं सकते आप, मेले में, में आपने भाग लिया है तो आपको चोट लगना जायज है। और इस मेले को दो हज़ार उन्नीस में राजकीय मेला भी घोषित किया जा चुका है, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। फिर आता है माघ मेला। माघ मेले से दो तीन बार क्वेश्चन भी बन चुके हैं उत्तराखंड के एग्जाम में कि उत्तराखंड के प्रसिद्ध माघ मेला कहाँ लगता है, तो ये लगता है उत्तरकाशी में। और कब लगता है, चौदह से सत्ताईस जनवरी के बीच ये मेला लगता है। बहुत ही भीड़ से भरा हुआ मेला होता है, बहुत ही जनसैलाब होता है यहाँ पर और काफी लंबा चलता है। देख सकते हैं आप चौदह से सत्ताईस जनवरी के बीच मेला लगता है और बहुत ही अलग-अलग तरीके के लोक नृत्य, लोक संस्कृति, लोकगीत का प्रदर्शन हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। अगला आता है बसंतोत्सव मेला। तो बसंत ऋतु जब आती है, बसंत ऋतु के आगमन में उत्तरकाशी में यह मेला लगता है और कब लगता है, ग्यारह से सत्रह फरवरी के आसपास ये मेला लगता है। अब लगने वाला होगा, ठीक है ना। तो ग्यारह से सत्रह फरवरी के पास बसंतोत्सव मेला उत्तरकाशी।
फिर आता है कण्व आश्रम मेला। कण्व आश्रम बहुत ही प्रसिद्ध स्थान उत्तराखंड के संदर्भ में, और हर साल 11 और 12 फरवरी को यहाँ पर मेला लगता है। कण्व आश्रम जो भरत थे, दुष्यंत और शकुंतला के पुत्र, उनकी जन्मस्थली कहा जाता है कण्व आश्रम को। वर्तमान में इसका नाम है चौका घाट और कोटद्वार में स्थित है कण्व आश्रम। जब 11 से 12 फरवरी, तो क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि कण्व आश्रम का मेला कहाँ लगता है, तो ऑप्शन में कोटद्वार होगा तो आप कोटद्वार मारेंगे। लेकिन अगर ऐसा पूछा कि कण्व आश्रम किस जनपद में लगता है तो वो होगा पौड़ी गढ़वाल, तो आपको ध्यान रखना है। अगला आता है ताड़केश्वर मेला। ताड़केश्वर महादेव मंदिर में लगता है ताड़केश्वर मेला, और हर वर्ष 6 मार्च को यह मेला लगता है ताड़केश्वर मंदिर में। बहुत ही सुंदर जगह पे है ताड़केश्वर मंदिर, और जब वहाँ मेला लगता है तो वो उस जगह की जो सुंदरता है वो और ही ज़्यादा देखने को मिलती है। अगला आता है झंडा मेला। झंडे मेले के कह सकते हैं हम, झंडा मेला भी विश्व प्रसिद्ध मेला है। झंडा मेला में जन सैलाब बहुत ही अधिक मात्रा में आता है। झंडे को मतलब कहते हैं आप खड़ा किया जाता है झंडा जी को। ये देख सकते हैं आप कि लोग अपनी लकड़ियों से झंडे की जो डंडी है, झंडी उसे सहारा दे रहे हैं ताकि झंडा खड़ा हो सके, और बहुत ही ज़्यादा जन सैलाब आता है झंडा मेला में, देहरादून में लगता है। और इसकी कोई तिथि निश्चित नहीं है, लेकिन होली से ही कुछ समय पहले झंडा मेला लगता है, ठीक है। अगला आता है पिरान कलियर मेला जो लगता है रुड़की, और रुड़की है हरिद्वार में, ठीक है ना। तो रुड़की में लगता है हर महीने मार्च में लगता है या फिर अप्रैल लगता है, कोई फिक्स तिथि नहीं है, कोई निश्चित तिथि नहीं है बस, लेकिन मार्च या अप्रैल के किसी भी दिन कोई तिथि निकाल ली जाती है और उस तिथि को यह मेला लगता है। और मेले में जो उर्स होता है उसका आयोजन किया जाता है। उर्स एक तरीके की प्रथा होती है जो मतलब कह सकते हैं आप मुस्लिम उसमें आती है, इस वजह से इस मेले को उर्स मेला भी कहा जाता है। अगला आता है वीर गब्बर सिंह मेला। गब्बर सिंह स्मृति जो है वो कहाँ पे है? टिहरी गढ़वाल में, मतलब स्मृति के जो कह सकते हैं आप स्मृति चिन्ह या फिर उनकी मूर्ति बनाई गई है चंबा में। और हर साल 8 अप्रैल को चंबा में वीर गब्बर सिंह मेला लगता है टिहरी गढ़वाल में। और गब्बर सिंह के बारे में एक खास जानकारी की प्रथम विक्टोरिया क्रॉस प्राप्त करता है स्वर्गीय गब्बर सिंह जी, ठीक है। अगला आता है सुरकंडा मेला। सुरकंडा मेला सुरकंडा माता मंदिर में लगता है जो सुरकुट पर्वत पे है, और हर साल बैसाखी के समय पर यानी 12 से 13 अप्रैल को यह मेला लगता है, ठीक है। अगला आता है बिस्सू मेला जो लगता है चक्राता में, ठीक है। चक्राता में बिस्सू मेला लगता है। इस तरीके की मतलब आते हैं एंटरटेनमेंट करने वाले लोग आते हैं जो मनोरंजन करते हैं और लोग उन्हें देखते हैं और फिर उनकी कमाई इसी तरीके से होती है। 12 से 18 अप्रैल को हर साल यह मेला आयोजित होता है और विभिन्न तरह की संस्कृतियों का यहाँ पर प्रदर्शन किया जाता है। अगला देखिए बैसाखी मेला। बैसाखी मेला लगता है देहरादून में, जो चंद्रबनी स्थान है, गौतम ऋषि की तपस्थली मानी जाती है चंद्रबनी। वहां पर हर वर्ष मकर संक्रांति के अवसर पर बैसाखी मेला लगता है। बैसाखी मेला आप ध्यान रख सकते हैं कि 13 अप्रैल की बैसाखी होती है, लेकिन 14 अप्रैल को मेला लगता है। अब बहुत बार ये भी हो गई तिथि चेंज हो जाती है, 14 अप्रैल की भी बैसाखी आने लगी है, तो आप इस चीज़ को यहाँ से लिंक करके निमोनिक बनाकर याद रख सकते हैं। अगला मेला आप देख सकते हैं कंडक मेला आता है उत्तरकाशी में।
जो कंडक देवता को भी कह सकते हैं समर्पित मेला होता है और हर साल 16 अप्रैल को उत्तरकाशी में लगता है कंडाक मेला। कंडक या बहुत बार कंडाक भी इसे लिखा जाता है। अगर आता है वीर चंद्र सिंह गढ़वाली स्मृति मेला, ये लगता है पौड़ी गढ़वाल में। हर साल 23 अप्रैल को क्रांति दिवस का आयोजन किया जाता है और तभी इस मेले को भी आयोजित किया जाता है कहाँ पर? पौड़ी गढ़वाल में। फिर आता है गुरु मणिनाथ जात यात्रा, जो लगती है टिहरी। टिहरी में ये पाँच दिवसीय यात मतलब कह सकते हैं मेला होता है जो एक से लेकर पाँच मई के बीच आयोजित किया जाता है। इसमें भी काफी जो श्रद्धालु होते हैं वो बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। मणिनाथ जी के जो कह सकते हैं अनुयायी हैं वो काफी आते हैं इसमें। फिर आता है शहीद केसरी चंद मेला, जो चक्राता में ही लगता है। केसरी चंद मेला दो से तीन मई को चक्राता के चौलीथात में लगता है। केसरी चंद के जो बलिदान है उसके उपलक्ष्य में यह मेला हर साल चक्राता देहरादून में दो से तीन मई को, तीन मई ज़्यादा एग्जैक्ट डेट है तो आप ध्यान रखेंगे, ये मेला लगता है। फिर आता है बसंत बुरांश मेला चमोली में। इस तरीके से कुछ मतलब नज़ारा होता है बसंत बुरांश मेले का, बुरांश लेके खड़े होते हैं और अपने जो सांस्कृतिक गीत होते हैं, सांस्कृतिक नृत्य होते हैं, उसका प्रदर्शन होता है इस मेले में। और प्रतिवर्ष एक से पाँच मई के मतलब केसरी चंद मेला खत्म हुआ और उसके ठीक बाद बसंत बुरांश मेला शुरू हो गया एक से पाँच मई को। फिर आता है मधुगंगा घाटी विकास गंगा महोत्सव, ये भी बहुत काफ़ी प्रसिद्ध है और हर साल ग्यारह से पंद्रह मई के, बहुत बार पंद्रह मई से आगे भी चल जाता है यह मेला, काफ़ी प्रसिद्ध है पौड़ी गढ़वाल में, ठीक है। क्योंकि इसमें जो है आप कह सकते हैं कि कृषि से संबंधित जो चीज़ें होती हैं उनका ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है इस मेले में, इस वजह से इस मेले की जो महत्व है वो बढ़ जाता है। अगला आता है नागटिब्बा मेला, जो नागटिब्बा आपको पता है कहाँ लगता है, टिहरी में पड़ता है नागटिब्बा। और नागटिब्बा में यह मेला लगता है इक्कीस से पच्चीस मई को। तो आप देख सकते हैं कि मई में आगे आगे डेट बढ़ रही है और मेले बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है ना। अगला आता है जखोली मेला। जखोली मेला भी लगता है चक्राता में और मई के बाद आता है जून, तो ये लगता है दो से चार जून के बीच में। और इसमें बासिक देवता, मतलब आप कह सकते हैं कि जो चक्राता के निवासी हैं जहाँ पर ये मेला आयोजित किया जाता है वहां पर जो लोग हैं वो बासिक देवता को मानते हैं और उन्हीं के आगमन पर इस मेले का आयोजन किया जाता है प्रतिवर्ष दो से चार जून को। तो जखोली मेला चक्राता दो से चार जून। फिर आता है अगला शहीद भवानी दत्त जोशी मेला, कहाँ आता है? थराली चमोली में। और हर साल ये मतलब आप कह सकते हैं जखोली मेला खत्म हुआ और चमोली में दूसरा मेला शुरू हुआ जिसे भवानी दत्त जोशी मेले के नाम से जाना जाता है। छः से आठ जून को यह मेला हर हर साल लगता है और बहुत ही मतलब कह सकते हैं आप अशोक वो सॉरी बहुत ही ज़्यादा संस्कृति का जो प्रदर्शन किया जाता है इस मेले में, ठीक है ना। बद्री केदार उत्सव हरिद्वार, देखिए इस क्वेश्चन को लेके बहुत बार बच्चे गलत करते हैं कि बद्री केदार उत्सव कहाँ मनाया जाता है, बच्चे मान रहे हैं चमोली उत्तरकाशी, लेकिन बद्री केदार उत्सव मनाया जाता है हरिद्वार में ज्यादातर। अगस्त मुनि और बद्रीनाथ में भी मनाया जाता है, लेकिन हरिद्वार में सबसे ज्यादा मनाया जाता है बद्री केदार उत्सव। और हर साल का मनाया जाता है दो से चौबीस जून तक, यानी बहुत ही लंबा कार्यक्रम चलता है बद्री केदार उत्सव का। इसमें अलग अलग जनपदों के लोकगीत, लोक नृत्य, सांस्कृतिक नृत्य, अलग अलग वाद्य यंत्रों का प्रदर्शन किया जाता है और काफ़ी मतलब मज़ेदार ये मेला होता है, काफ़ी रोमांचक भी मेला होता है।
फिर आता है खरसाली मेला उत्तरकाशी। खरसाली आप जानते हैं कि उत्तरकाशी में, तो खरसाली मेला भी उत्तरकाशी में लगेगा और 27 से 28 जुलाई के बाद आसपास यह मेला लगता है। और यहाँ पर इस मेले की खास बात क्या है कि इस मेले में दूर दूर से जो अपने गांव हैं, जो खरसाली के आसपास में गांव है, वो अपनी देवियों की डोलियां लाते हैं और यहाँ पर आकर उन डोलियों का मिलन होता है आपस में और बहुत ही कह सकते हैं आप डोलियों का नृत्य किया जाता है जो बहुत ही सुंदर लगता है। अगला आता है महामृत्युंजय मेला असेड़, जो चमोली के नारायण बगड़ में लगता है हर साल 12 से 15 अगस्त को। और यह मतलब मान सकते हैं कि आप जो गांव के लोग हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्व रखता है ये मेला, उनकी आस्था का प्रतीक है। और कहा जाता है कि इस मेले में अगर आप जाकर महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें, जहाँ पर मंदिर होगा इस मेले में, क्योंकि ज़्यादातर मेले वहीं लगते हैं जहाँ पर कोई मंदिर होता है, ठीक है ना। तो उस मंदिर में जाकर अगर आप महामृत्युंजय मंत्र का जाप करते हैं तो आपकी हर मनोकामना पूर्ण होती है। अगला आता है महासुदेव जागरण पर्व। ये देख सकते हैं इसी तरीके से महासुदेव के मंदिर में भीड़ लगती है बहुत ज्यादा। कहाँ लगता है महासुदेवता का मंदिर वो मेला, तो ये लगता है चक्राता देहरादून में और 25 से 30 अगस्त के बीच यह मेला लगता है। काफी हर्षोल्लास के साथ जौनसारी जाति द्वारा यह मेला मनाया जाता है। अलग अलग सांस्कृतिक कार्यक्रम इस मेले में आयोजित किए जाते हैं। फिर आता है रूपकुंड महोत्सव। रूपकुंड महोत्सव हिमालय का, देखिए हिमालय का महाकुंभ नंदा देवी राजजात यात्रा जो प्रत्येक 12 वर्ष आयोजित करती है, उसका अंतिम पड़ाव चमोली जनपद में रूपकुंड के निकट होने के कारण, मतलब देखिए वो तो 12 वर्ष में होगी नंदा राजजात, लेकिन प्रति वर्ष जो रूपकुंड है उसको महत्व देने के लिए 2 से 5 सितंबर के आसपास रूपकुंड में रूपकुंड महोत्सव आयोजित किया जाता है। गांव के काफी लोग जाते हैं जो नंदा देवी की पूजा करते हैं, नंदा देवी को अपना आराध्य मानते हैं, वो रूपकुंड महोत्सव में भाग लेते हैं। काफी मतलब कह सकते हैं आकर्षित यह मेला या यह महोत्सव होता है जो रूपकुंड के पास ही लगता है। रूपकुंड को आप कंकाली ताल या रहस्यमयी ताल भी कह सकते हैं, ठीक है, कह सकते हैं मतलब कहा जाता है। सेलको मेला जो लगता है उत्तरकाशी में, और ये लगता है 5 से 10 सितंबर के बीच हर साल लगता है। और इसका मेले का उद्देश्य सबसे ज्यादा होता है व्यवसाय करना। जो सीमांत लोग हैं वो यहाँ इस मेले में आते हैं, अपना सामान बेचते हैं, कुछ ना कुछ पैसे कमा कर जाते हैं। फिर आता है काश्तकार मेला ग्वालदम, और ये मेला लगता है हर साल 18 से 25 सितंबर को, जिसमें हाथों से बनी हुई चीजें, चाहे वो कपड़ा हो, चाहे वो कोई बर्तन हो, चाहे खिलौने हो, घर के सामान हो, हर चीज हाथ से बनी हुई आपको यहाँ पर मिलती है, जिसका बहुत ही मतलब कह सकते हैं आप सुंदर मिलता है देखने को। और जो लोग इसे बनाते हैं उनके लिए भी यह बहुत ही अच्छा या फिर लाभदायक मेला साबित होता है, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि दिन भर तो मेला चलता है, सामान की बिक्री होती है, शाम को यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा सांस्कृतिक कार्यक्रम का वो करा जाता है, प्रदर्शन किया जाता है।
विश्व पर्यटन दिवस लैंसडॉन पौड़ी गढ़वाल। तो आप अगर जीएस में पढ़ते होंगे तो विश्व पर्यटन दिवस हर साल 27 सितंबर को मनाया जाता है। उसी दिन लैंसडॉन में विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है। उत्तराखंड का विश्व पर्यटन दिवस कहाँ मनाया जाता है? तो लैंसडॉन पौड़ी गढ़वाल में कब मनाया जाता है? तो 27 सितंबर को हर साल। और यहाँ पर भी हर मेलों की तरह अलग अलग सांस्कृतिक कार्यक्रम किए जाते हैं। फिर था श्री नागराज देवता मेला उत्तरकाशी, ठीक है। तो नागराज देवता का मेला लगता है उत्तरकाशी में। बहुत से लोग नागराज देवता का सेम मुखेम देवता का मेला ही मान लेते हैं और टिहरी ऑप्शन में होता है तो टिहरी को आंसर मार देते हैं, लेकिन वो गलत हो जाता है। नागराज देवता मेला उत्तरकाशी में लगता है हर साल तेईस सितंबर को और एक हफ़्ते तक यह मेला चलता है, ठीक है। फिर आता है दशहरा मेला लखवाड़। राज्य में दशहरा मेले बहुत ज़्यादा लगते हैं, बहुत सारी जगहों पर लगता है, लेकिन जो देहरादून लखवाड़ का दशहरा मेला है वो अपने आप में बहुत ही बड़ा होता है और बहुत ही खास महत्व रखता है। हर साल 21 से 22 अक्टूबर के आसपास यह मेला लगता है और दशहरे तक यह मेला चलता रहता है। और इस मेले में जो महासू देवता है उसकी डोली भी बाहर निकाली जाती है, इस मेले में आती है वो। अगला आता है बैकुंठ चतुर्दशी मेला। आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि किस मेले में महासू देवता की डोली बाहर निकालती है, तो दशहरे का लखवाड़ मतलब दशहरा मेला लखवाड़ वाला वो होता है। अगला आता है बैकुंठ चतुर्दशी मेला श्रीनगर। तो बैकुंठ चतुर्दशी का मेला लगता है श्रीनगर में, कौन से मंदिर में, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। एक से दस नवंबर के बीच यह मेला लगता है। इस मेले में क्या होता है कि जो निसंतान दंपति होती है वो हाथ में रात भर दिए जलाकर रखते हैं ताकि उन्हें संतान की प्राप्ति हो। ये एक हिसाब से एक तपस्या करते हैं जिससे भगवान खुश होते हैं और उनको जो संतान होती है वह देते हैं, ठीक है ना। जो मतलब प्रोसेस होता है जिसमें वो हाथ में घी का दिया लेकर खड़े रहते हैं उसे खड़ दिया कहा जाता है, ठीक है। कमलेश्वर मंदिर में यहाँ मेला लगता है, मैंने आपको बता ही दिया, कमेंट में आप बताना चाहे तो बता सकते हैं। अगला आता है गढ़वाल महोत्सव। पर्यटन विभाग द्वारा 10 से 15 नवंबर तक प्रतिवर्ष आयोजित इस कार्यक्रम में गढ़वाल की समस्त लोक संस्कृति को मंच के माध्यम से चुना जाता है। तो सीधा सीधा क्वेश्चन बनेगा कि गढ़वाल महोत्सव कब आयोजित होता है, तो हर साल 10 से 15 सितंबर को गढ़वाल महोत्सव आयोजित किया जाता है। खत्म बात, एक नंबर पक्का। फिर आता है गौचर मेला जो लगता है चमोली में। चमोली में गौचर है तो गौचर मेला ही लगेगा। और गौचर मेले को शुरुआत किसने की थी, तो ये करी थी ये हमारे सबसे पहले प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू जी ने। और 14 से 20 नवंबर के बीच हर साल यह मेला लगता है। इसमें अलग अलग तरीके की खेल कूद, अलग अलग तरीके की प्रतियोगिता होती है, व्यापार होता है। सबसे पहले तो जो ये मेला शुरू हुआ था वो व्यापार के मकसद से ही हुआ था। आज यहाँ पर बहुत सारे अलग अलग आयोजन किए जाते हैं। फिर आता है क्वानू मेला चक्राता। तो जौनसार की परंपरागत एवं प्रसिद्ध बूढ़ी दीपावली के कई चरणों यथा रण दीपावली, औंस दीपावली, तेजनदोई दीपावली के उपलक्ष्य में क्वानू मेले का आयोजन होता है, ठीक है। तो जौनसार के जो लोग हैं वो अलग अलग तरीके की दिवाली मनाते हैं, एक महीने बाद मनाते हैं।
पहले तो सबसे मेन बात है कि जो हमारी दिवाली तो उसके ठीक एक महीने बाद मनाते हैं जौनसारी लोग, और अलग अलग तरीके की दीपावली मनाते हैं, जिसके उपलक्ष्य में ही इस मेले का आयोजन किया जाता है। कौन सा मेला? क्वानू मेला। क्वानू मेला कहाँ लगता है? तो चक्राता में लगता है। अगला आता है नागराजा सेमुखेम मेला, तो ये लगता है टिहरी गढ़वाल में, हर साल 26 नवंबर को लगता है। जिस समय पे हम 26/11 अटैक हुआ था, आप मान सकते हैं कि उससे लिंक करके आप इसे जोड़ सकते हैं, सेमुखेम मेला लगता है। फिर होता है गंगवाड़स्यु महोत्सव, ये भी काफी फेमस है, काफी प्रसिद्ध है। गंगवाड़स्यु महोत्सव का भव्य एवं व्यापक आयोजन प्रतिवर्ष 25 से 30 नवंबर को क्षेत्रीय जनता के स्वास्थ्य, मनोरंजन एवं राज्य की विशिष्ट सांस्कृतिक धरोहर से अवगत कराने के उद्देश्य से किया जाता है। समझ गए आप, मतलब गंग महोत्सव महोत्सव का महत्व क्या होता है कि हर तरीके से आपको उस चीज से जोड़ा जा सके, क्षेत्रीय जनता के स्वास्थ्य, मनोरंजन और अलग-अलग सांस्कृतिक धरोहर से आपको जोड़ा जा सके, जो क्षेत्र है उसके सभी लोग स्वस्थ रहे, इसलिए ये मनोकामना इस मेले में की जाती है और हर साल 25 से 30 नवंबर तक यह मेला लगता है। अगला आता है त्रिदिवसीय मदमहेश्वर मेला, ये लगता है ऊखीमठ में, और ऊखीमठ कहाँ है? तो है ऊखीमठ है rudraprayag में। प्रतिवर्ष 25 से 30 दिसंबर को यहाँ मेला लगता है। यहाँ पर भी बहुत सारे आपको प्रोग्राम देखने को मिलेंगे। फिर आता है जौनसार भाबर महोत्सव, ये लगता है देहरादून में, और क्या कब लगता है? तो ये लगता है 29 से 30 दिसंबर में। ज्यादा जानकारी की आपको इसके बारे में जरूरत नहीं है। अब देखिए, ये तो थे कुछ ऐसे मेले जिनके बारे में हमको जानकारी थी। अब कुछ ऐसे भी मेले की जो सिर्फ मेले हैं और उनके स्थान ही महत्वपूर्ण है, तो हम आपके लिए वो भी लेकर आए हैं। तो सबसे पहले देखते हैं मुंडनेश्वर का मेला, तो ये क्या लगता है? तो ये लगता है कलजी खाल पौड़ी में। फिर आता है क्यूंकालेश्वर मेला, जो लगता है पौड़ी एकदम शहर के पास। फिर आता है कांडा मेला, ये लगता है कांडा पौड़ी में। एकेश्वर का मेला पौड़ी में। दनगल का मेला सतपुली में। बिनसर का मेला चौथान। जागड़ देवी का मेला एकेश्वर। नौना का मेला आदि बद्री चमोली। ज्वालपा देवी का मेला ज्वालपा देवी पौड़ी और चंद्रबदनी मेला अंजनी सैन। तो आप देख सकते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 मेले तो यहाँ पर पौड़ी के ही हो गए। तो आप इन सबको एक साथ करके भी याद कर सकते हैं। अगर देखिए सुरकंडा मेला चंबा टिहरी में लगता है। कुंजापुरी मेला नरेंद्र नगर टिहरी में। घड़ियाल की जात लोस्तु बडियारगढ़ में। मरोज का मेला लगता है जौनपुर में। मौण मछली पकड़ने का मेला लगता है अलगाड़ नदी जौनपुर के बीच में। मतलब जो ये मौण मेला है इसे मचमौण के नाम से भी जाना जाता है और ये लगता है अलगाड़ नदी जौनपुर जौनसारियों द्वारा यह मेला आयोजित किया जाता है। ये बहुत बार इस नदी का नाम अगलाड़ है और बहुत बार ये अलगाड़ भी कही जाती है। फिर आता है माकटी पोखरी का मेला, ये भी लगता है जौनसार देहरादून में। वासुदेव का मेला पुजार गांव में। कालीमठ मेला कालीमठ केदार घाटी। मदमहेश्वर यात्रा ऊखीमठ चमोली। और मनड़ा माई की जात कहाँ निकलती है? राशि चमोली। और जाख में लगता है कहाँ? जाख विशाल गुप्तकाशी चमोली में, ठीक है ना।
अगला आता है त्रिजुगी नारायण, तो त्रिजुगी नारायण मेला लगता है त्रिजुगी नारायण जो केदार घाटी के आसपास ही है। फिर लगता है बामसू मेला जो बामसू गुप्तकाशी चमोली में, दुबड़ी जौनपुर में, कुलसारी का मेला कुलसारी थराली में, बिखौत का मेला अगस्त्यमुनि जौनपुर, घरेदा बिखौती गैरसैंण, तिमुड़िया का मेला नरसिंह मंदिर जोशीमठ, काफी प्रसिद्ध है तिमुड़िया मेला, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे आप। नंदा देवी मेला लाता मलारी उर्गम नौटी, बहुत सारी जगहों पे यह मेला लगता है चमोली में ही। और नंदा देवी के लिए आपको एक अलग सी वीडियो प्रोवाइड की जाएगी जिसमें नंदा देवी की पूरी डिटेल आपको ध्यान से पढ़ाई जाएगी। फिर आता है टपकेश्वर महादेव का मेला गढ़ी कैंट देहरादून में, काफी प्रसिद्ध मेला ये शिवरात्रि के समय पे लगता है। राजराजेश्वरी का मेला बुलानखाल हिंदाव। तो ये थे गढ़वाल के सभी मेले। गढ़वाल के लगभग 98-99% मेले इसमें कवर हो चुके हैं। आप अगर इनको एक बार नोट्स बनाकर या वीडियो को भी 3 से 4 बार देखेंगे तो आपको लगभग सभी मेले याद हो जाएंगे। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट में हमें अपनी राय बताइए। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम पर Pathshala Rishikesh ग्रुप सी नाम से ग्रुप है, आप उसे ज्वाइन करके रोज रात 10 बजे क्विज भी कर सकते हैं। धन्यवाद।